हाँ जी फ्रेंड्स, क्या हाल चाल? Welcome with Kritika Saw. Oh my God, मतलब हमारी मैडम साहिबा इतनी बड़ी चापलूस है। बाप रे बाप, इनकी चापलूसी की तो दाद देनी पड़ेगी। इतनी चापलूसी कर रही हैं जनाब की, अपनी फैमिली की, फैमिली की तो खैर थोड़ी बहुत, अपने इन लॉज की, लेकिन जनाब की चापलूसी करते हुए तो मैडम एकदम थकी नहीं रही, इनकी तो ज़ुबान रुकी नहीं रही है, बोले जा रही है, बोले जा रही है, बोले जा रही है। अच्छा, साथ ही साथ मैडम बाल कितना अच्छा से संवार रही है। मतलब हम लोगों ने कहा था कि मैडम बाल आप नहीं झाड़ते हो, थोड़ा सा ध्यान दिया करो, लेकिन ये इसका <laughs> ये मतलब थोड़ी कि आप बात कर रहे हो, बात करते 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 बार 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 बाल को संवारना। अरे अगर फेस पर आपका बाल आ रहा है तो एक ही बार उसको अपने कान के पीछे खोस लो ना, लेकिन ना स्टाइल भी दिखाना है और थोड़ा हैंड हिला उला करके, थोड़ा नौटंकी कर करके जब तक नहीं बोलेगी तब तक तो एक्सप्रेशन भी नहीं आएगा ना मैडम का। ड्रामेबाज तो खैर है, ड्रामा करने में तो माहिर है। जितना लंबा चौड़ा इंटरव्यू दिया, कितने ना बार मैडम ने अपने बाल संवारे, बार बार चेहरे से बाल हटा रही है, बार बार चेहरे से बाल हटा रही है, जबकि बाल फेस पे आ भी नहीं रहे, लेकिन फिर भी जानबूझ के ड्रामा, ताकि लोगों के थोड़ा लोगों का अट्रैक्शन बढ़े मेरे तरफ, थोड़ा मेरे तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट हो कि मैडम देखो कितनी खूबसूरत लग रही है, ऐसी लग रही है, वैसी लग रही है, थोड़े कॉम्प्लीमेंट मिल जाए। जबकि अभी हाल फ़िलहाल तो बहुत ज़्यादा ही कॉम्प्लीमेंट मिल गए थे कि जैसे तैसे रहती है, तो जब आए हैं इंटरव्यू में तो चलो ज़रा सा कॉम्प्लीमेंट पाने के लिए थोड़ा सा ओवर एक्टिंग कर देते हैं। अच्छा, उसके बाद तारीफ़। देखो मैडम ना बड़ा दूर से चलती है, ये जान रही है कि अब तो बेबी आने वाला है। हम जितना नौटंकी करते थे, जब जहाँ मन हुआ, जब जैसे मन हुआ सो गए, खा लिए, पी लिए, बैठ लिए, दिन गुजार लिए, ये सब जितना ड्रामा था हम करते थे, तो मेरा खुद का बात था, तो हम तो खैर बड़े हैं, मैच्योर है, कर लेते थे तो खैर फ़र्क नहीं पड़ता था किसी को, लेकिन बच्चा आएगा तो उसका तो केयर करना पड़ेगा सबको, क्योंकि हमको तो कुछ आता जाता है नहीं, मेरे पास में तो ना दिमाग है ना बुद्धि है, कुछ तो है नहीं। तो अब हम क्या करेंगे, हमको इसके लिए इन लॉज का ज़रूरत तो पड़ेगा ही फैम बच्चे को संभालने के लिए। तो अभी से कैसे चापलूसी बतियाएँ ताकि मेरे इन लॉज मेरा थोड़ा, मेरा तो खैर छोड़ो, मेरा तो प्रेगनेंसी में सेवा किए नहीं, कम से कम मेरा बच्चा का देख रेख कर दे, क्योंकि अगर हम दिन भर दिन बच्चे के पीछे पड़े रहेंगे तो हम मेरा अपना सोना, पलंग तोड़ना, ये सब तो मेरा फिर दूर हो जाएगा। मुझे अपने खुद भी तो पलंग तोड़ना है ना, मेरा तो वही काम ही है दिन रात पलंग तोड़ने वाला। तो अगर बच्चे के पीछे ही पड़े रहेंगे तो ये सब कैसे होगा? इसीलिए इतना तारीफ़ पे तारीफ़, गुणगान गाए जा रही है। <laughs> जबकि मैडम से पूछा गया कि इन लॉज ने क्या, आपकी सासू माँ ने क्या क्या सिखाया, क्या क्या टोटके आजमाए, क्या क्या आपको ज्ञान बांटा कि ऐसे करो वैसे करो, अपनी क्या क्या राय दी। मैं तो अम्मी जी तो खैर कोई राय दी नहीं, अम्मी जी तो इनके साथ में समय बिताती नहीं थी। बेचारी मैडम क्या बोले कि मुंह से तो कुछ निकल नहीं रहा है, इसलिए मजबूरी में बोली कि नहीं नहीं, जब जहाँ ज़रूरत पड़ती थी अम्मी बताती थी, अम्मी कहती थी, जब जो मन किया खाने पीने का अम्मी बना के देती थी, क्योंकि और तो राय विचार अम्मी जी कुछ करती नहीं थी, सिर्फ खाना ही ये जो बोलेगी अम्मी जी बना करके देती थी। तो मैडम अब कैसे बोले कि नहीं मुझे कुछ नहीं बताया, कुछ नहीं सिखाया। मैडम ने घुमा फिरा करके बोल दिया कि हाँ हाँ जो जो खाने का मन करता था बोलते थे, अम्मी देती थी। अभी भी हम आए हैं तो दाल खा कर के आए हैं, अम्मी बना कर के दिए, क्योंकि इसके अलावा तो उसके पास में बोलने के लिए कुछ है नहीं। बात रहा जनाब का, उसका तारीफ़ करते तो खैर मैडम थकती नहीं है, क्योंकि इसे पता है ना कि किसके कंधे पर बंदूक रख कर के चलाना है ताकि ज़िंदगी भर लगाम हाथ में रहे। तो जान रही है कि वो तो जनाब ही है, इसी को अपने आगे पीछे मंडराना। और वैसे भी अब तो थोड़ा ज़्यादा और, क्योंकि माँ बन गई है, बच्चा आ गया है, तो अब थोड़ा और ज़्यादा पैम्परिंग खोजेगी। जनाब मेरे साथ में ऐसे हुआ, देखो ना बेबी ने ऐसे किया, ये किया, वो किया, और ज़्यादा पैम्परिंग मिलेगी। और तो वो सब पाने के लिए थोड़ा तारीफ़ भी तो करना पड़ेगा, क्योंकि मैडम का इंटरव्यू तो पूरा दुनिया जहान में सब देख रहे हैं। ब्लॉग में तो लोग देखते ही हैं जो तारीफ़ करती है, लेकिन बाद में गालियाँ भी सुनती है कि ऐसे करके बोल रही है, वैसे करके बोल रही है। लेकिन इंटरव्यू तो पूरा दुनिया देखेगा, जिसको नहीं भी देखने का वहाँ तक भी जाएगा, वो लोग भी जा कर के देखेंगे। तो बाकी तो खैर देखेंगे देखेंगे, सबसे पहले तो जनाब ही देखेंगे, इसके घर वाले ही देखेंगे। तो उन लोग को सुनाने के लिए, उन लोग को दिखाने के लिए अब अगर नहीं बोलेगी, तारीफ़ नहीं करेगी, तो आगे दाल कैसे गलेगा? आगे अभी दाल भी तो गलाना है मैडम को। दाल क्या, अभी तो पूरा उसको जीवन पूरा खिचड़ी ही बनाना है, दाल चावल डाल करके पूरा खिचड़ी मैडम को भी आगे बनाना है। तो शुरुआत तो यहीं से करनी पड़ेगी, क्योंकि व्लॉग तो कुछ खास मैडम का चल नहीं रहा है, व्यूज़ तो डाउन हो गए। तो कहीं ना कहीं से एक लोग को पता तो चल जाए, लोग को तो छोड़ो जनाब को पता चल जाए कि हाँ मैं आपके बारे में इतना अच्छा अच्छा सोचती हूँ, इतना मैंने आपके बारे में कहा है, तो आगे चल के ज़रा आप भी मुझे पैम्पर करिएगा और मेरा साथ दीजिएगा, मेरी नौटंकी बर्दाश्त करिएगा। इसीलिए मैडम ने सब पैतरे किए हैं।
सो गाइस, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दे, साथ ही साथ चैनल पर बने रहें और इब्राहिम फैमिली से जुड़ी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दे। अपना ध्यान रखें। Have a nice.